प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ई को अ kab padhte hain। E को अ kab padhte hain। ई को अ पढ़ने के दो नियम हैं। इस वीडियो में हम केवल एक ही नियम पर चर्चा करेंगे और ई को अ पढ़ने का दूसरा नियम आपको अगली वीडियो में मिल जाएगा। तो ई को अ पढ़ने का फर्स्ट नियम पर चर्चा करते हैं। देखिए, यदि किसी शब्द में दो व्यंजनों, यदि किसी शब्द में दो व्यंजनों के बीच में, यदि किसी शब्द में दो व्यंजनों के बीच में ई आर, यदि किसी शब्द में दो व्यंजनों के बीच में ई आर साथ में आते हैं तो वहाँ पर ई का उच्चारण अ होता है। एक बार फिर से, यदि किसी शब्द में दो व्यंजनों के बीच में ई आर साथ में आते हैं तो वहाँ पर ई का उच्चारण अ होता है। उदाहरण के लिए आपके सामने है वर्ब। यहाँ पर वी को पहला व्यंजन मानते हैं और बी को दूसरा व्यंजन मानते हैं। वी को पहला व्यंजन, बी को दूसरा व्यंजन और दो व्यंजनों के बीच में ई आर साथ में आ रखे हैं तो यहाँ पर ई का उच्चारण अ होगा। वी का उच्चारण हमें पता है वो होना है, ई का उच्चारण अ होना है, आर का उच्चारण र होना है, बी का उच्चारण ब होना है। अब देखिए, वो प्लस अ प्लस र प्लस ब, वो प्लस अ होगा व और र प्लस ब होगा वर्ब, तो इसका उच्चारण होगा वर्ब। देखिए, एक बार फिर से, यदि दो व्यंजनों के बीच में ई आर साथ में आते हैं तो ई का उच्चारण अ होता है। पहला व्यंजन वी है, दूसरा व्यंजन बी है, तो यहाँ पर वी को व पढ़ेंगे, ई का उच्चारण ओ होना है, आर को रो पढ़ेंगे, बी को ब पढ़ेंगे और इन सबको मिलाने पर हमें मिलता है वर्ब। तो इसकी परिभाषा पर चलते हैं। देखिए, यदि किसी शब्द में दो व्यंजनों के बीच में ई आर हो तो ई को अ पढ़ा जाता है। जैसे यहाँ पर दो व्यंजन हैं एच और डी। एच का उच्चारण हमें पता है ह होगा, ई का उच्चारण ओ होना है और आर का उच्चारण र और डी का उच्चारण ड। तो हम इसे पढ़ेंगे ह, ह में अ है और आर को हम रेप डाल देंगे और डी को ड पढ़ा जाता तो हम पढ़ेंगे हर्ड। ठीक उसी प्रकार वर्ब। इसका दूसरा नियम आपको दूसरी वीडियो में बताया जाएगा। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.